महिला से दुष्कर्म और महिला की बारह साल की बेटी से छेड़छाड़ के मामले में फरार चल रहे नैनीताल दुग्ध संघ के अध्यक्ष और भाजपा नेता मुकेश बोरा को गिरफ्तार किया गया है। बोरा को बुधवार को उत्तर प्रदेश से गिरफ्तार किया गया है। वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक प्रहलाद नारायण मीणा ने Khulasa करते हुए बताया कि पुलिस की पांच टीमें मुकेश बोरा की तलाश कर रही थीं। इस बीच पुलिस ने मुकेश बोरा को भगाने वाले लोगों को भी सह अभियुक्त के रूप में विवेचना में जोड़ा है। साथ ही उत्तर प्रदेश के रामपुर से पुलिस ने मुकेश बोरा को गिरफ्तार किया है। एस एस पी ने गिरफ्तार करने वाली टीम को ढाई हजार रुपए के इनाम की घोषणा भी की है। गौरतलब है कि दुग्ध संघ में काम करने वाली महिला ने मुकेश बोरा पर दुष्कर्म और उसकी बेटी से छेड़छाड़ का आरोप लगाया था। महिला की तहरीर पर मुकेश बोरा के खिलाफ पॉक्सो एक्ट और दुष्कर्म की धाराओं में मुकदमा दर्ज किया गया था। मुकदमा दर्ज होते ही बोरा फरार चल रहा था। पुलिस ने उसकी संपत्ति कुर्क करने की शुरुआत भी कर दी थी।
एक महिला के द्वारा जो दुग्ध संघ के अध्यक्ष हैं मुकेश बोरा, उनके खिलाफ बलात्कार करने की एफ I R दर्ज की गई थी। बाद में विवेचना में इस एफ I R में जो है पोक्सो की बढ़ोतरी हुई और जो पीड़िता है उनकी बच्ची के साथ में छेड़खानी का मामला भी विवेचना में शामिल किया गया। इसमें एफ I R पंजीकृत होने के बाद में और प्रकरण की गंभीरता को देखते हुए जो अभियुक्त है उसकी गिरफ्तारी के लिए हमने जो हमारे एस पी सिटी हैं, सी ओ सिटी हैं, इनके नेतृत्व में पांच टीमों का गठन किया और बीच में जो अभियुक्त को माननीय न्यायालय द्वारा तीन दिन का स्टे दिया गया था और उस दौरान जो है इसकी गिरफ्तारी का प्रयास नहीं हुआ। बाकी कंटिन्यूस गिरफ्तारी का प्रयास हमारे द्वारा किया जा रहा था। इसी क्रम में पहले इसकी एन पी डब्ल्यू ली गई, फिर एन पी डब्ल्यू के बाद बयासी और बयासी के बाद में जो ओल्ड सेक्शन है जिसमें हम कुर्की करते हैं उसके तहत इसकी कुर्की कार्रवाई भी की गई। उसके बावजूद भी जो अभियुक्त है वो कंटिन्यूस फरार रहा। इस अभियुक्त को भगाने में और इसके फरारी के दौरान इसको सहायता करने में कुछ लोगों को भी विवेचना में शामिल किया गया और उन लोगों को भी विवेचना में सह अभियुक्त के रूप में लिया गया है, जिनके खिलाफ जो है वांटेड अभियुक्त को शरण देने, सहायता करने तथा पुलिस की जो विवेचना है उसके तथ्य उजागर करने के संदर्भ में दोषी पाया गया है। इस क्रम में आज जो हमारी टीम है उसको अभियुक्त मुकेश बोरा जो है उसकी गिरफ्तारी की गई है। इसकी गिरफ्तारी जो है टीम के द्वारा उत्तर प्रदेश के रामपुर क्षेत्र से की गई है और इस कार्य के लिए जिसमें इतने दिनों से टीम के लोग प्रयास कर रहे थे, इस टीम को मेरी तरफ से ढाई हजार रुपये का इनाम दिया गया।
करें Devbhoomi Insider.